नमस्कार, कोरोना संकट में भी धन की कमी नहीं आने दी जाएगी, सकुंतला रावत कोरोना वायरस संकर्मन के संबावित खत्रियों को देखते हुए सोमवार को बानसूर विधायक सकुन्तला रावत ने कस्बा इस्तित मिनी सच्चवाले सबागार में प्रसासनिक अधिकारियों की बैठक ली बैठक में चिकिस्ता विवाक के थाना गाजी, BCMO डाक्टर योगेश कुमार वचिकिस्ता अधिकारी प्रभारी डाक्टर इंद्रदे व्यादव से विधायक रावत ने छेतर में फेल रहे कोरोना संकर्मन सहित PSC, CSE पर कोई चिकिस्ता संसाधन की कमी तो नहीं है इसकी जानकारी ली उन्होंने अपने विधायक निदी से छेतर में कोरोना मामारी से लड़ने के लिए आवशक मेडिकल संसाधन खरीदने के लिए 5 लाक रुपए तथा ग्राम पंचायत को 1 लाक रुपए देने की गोशना की और कहा कि कोरोना संकट के समय भी भी छेतर में दनकी कमी नहीं आने दी जाएगी इसके उप्रांत बामासा 37 खंडेलवाल, संकर खंडेलवाल, चुनिलाल खंडेलवाल, नरेश खंडेलवाल, कुल्दीव खंडेलवाल, ओमपुरकास खंडेलवाल, दुवारा नारणपुर CSC, कोलड़ा PSC को 5 ओक्सिजन कंस्टेटेटर स सहित अन्य चिकिस्ता संशादन दिये गए, इसके लिए विदायक रावतने बामासा का आभार जताया, तथा विदायक सकुंतला रावतने, थानागाजी SDM डाक्टर नवनीत कुमार, तैसलदार अरीस बाटिया, चिकिस्ता अधिकारी प्रभाईड डाक्टर इंदरिदेव यादव के, साथ पुर्षोतम आसर में 20 बैड का कोविड सेंटर बनाने के लिए निरक्षन किया, इस मोके पर बामासा प्रतिनीदी सुभास गंगावत, ग्राम विकास अधिकार एगर राजमेना, विजवपुरा सरपंच मोहनलाल वर्मा, खरकडी सरपंच मागिरत सैनी, क क्योंकि कई बार प्रसासनिक अधिकारियों को मैंने का कोई कमी तो नहीं है, कि किसी चीज की कमी है, कोई PSC पर, कोई CSC पर, अगर किसी चीज की कमी है, तो मैंने का आप मुझे आदेश करें, मैं उसका पालन करूँगी, लेकिन मेरी रोजाना बात होती रहती है, पर दे, PSC पर और प्रतेक CSC पर बात होती रहती है कि किसी चीज की कमी नहीं है कितने पेशेंट आए कोई सीरियस तो नहीं है अपने लिए तो यह डेली में बात करती रहती हूं और पूरे छेत्र की पर डे जानकारी रखती हूं सारा मेरे पास लिखा हुआ भी है कौन से दिन कितने पेशेंट आए कितने ठीक हो गए कितने होम आईसो लेट है और कितना क्या-क्या किस-किस की कोई डेथ हुई है किसी को कोई परेशानी हो तो मैं उनकी मदद करने के लिए हर समय तयार रहती हूं क्योंकि बानसुर विधान जो होती है वो बताते हैं तो इसलिए मैं खुद उनसे पूछा तो ओक्सी मीटर है जो नापने का है ऑक्सीजन है या थर्मा मीटर जो यह नापने का होस्त वो और जो चीजे हैं जैसे आज बताया कि हमें जनरेटर चाहिए साइलेंट बाला तो और 390 ये जो ठीनेटे वाल तो जो जो आवस्टेक्टता है मेंने का अभी जो अभी तो है इनके पास बाकी चित देना है घर्मामीटर है जिस जिसकी आवस्टता है जन्रेटर है सब चीज की मैंने इनको लिके आज ही देएगे जल्दी से जल्दी खरीद लें तकमीना के हिसाब से पैसे की कोई कमी नहीं आने दी जाएगी सरकार की तरफ से समान्य मुख्य मंत्री अशोक गहलोजी का हम बहुत-बहुत धन्यवाद और आभार व्यक्त करते हैं कि वी-सी के जरिये पूरे राजस्थान की वो एक फीडबैक लेते हैं जानकारी लेते हैं और जो युवाओं को फ्री वैक्सिनेशन किया है ये बहुत सरानी एक अदम है चिरंजी वी योजना है जिसमें ये उससे भी ज़्यादा सरानी है कि ये गरीब से गरीब आदमे का भी पांच लाग तक का भीमा हो जाता है धन्यवाद और आभार है सरकार की तरफ से और मेरी तरफ से कोई कमी नहीं रखी जाएगी पांच लाख रुपे दिये हैं वैसे घुष्णा करिए बाकी तक मिना के हिसाब से जितना अब हम ये कर रहे हैं कि जो हमारे पहले यहां के लोग हैं नस्दीक के हैं अपनी विधान सबा के हैं गाओं के हैं जो रजिस्टेशन नहीं करवा सकते हैं जिनके पास इस तरीके का मॉबाइल नहीं है तो उनको हम ओफ-लाइन कराने के लिए अभी निविदन मैंने कर दिया ह है BCMHO साब को भी और हमारे जो इंचार जैंदर देव को भी और SDM साब से भी बात कर ली कि जिनके जो ओन-लाइन नहीं करा सकते तो उन्हें ऑफ-लाइन कराने की परमिशन दी जाए नाराइनपूर एक नाराइनपूर ब्लॉग पूरा है जो तैसिल नाराइनपूर है उसमे सेंपलन्ग मुनावरा भी हो रही है अपने गड़ी भी हो रही है और को लेड़ा भी हो रही है और नारायनपूर भी हो रही है तो ऐसा कोई पर्टिकूलर नहीं की प Strasil के शिर्फ नाराइनपूर में ही आ रहे हों सभी जगह सेंप्लिंग करवाई जा रही है मेरी रोजाना बात ओती रहती है तो सब कहते रहते हैं आज दो आए आज तीन आए दस की हुई पंदरा की हुई तो एक दो ही आ रहे हैं अब आकड़े घटें अब ज़्यादा किसी को डरने की ज़रूत नहीं लेकिन ब यक्ती ठीक हो सकता है अपने 1200 में से सारे लोग ठीक हो गए दस पांच को छोड़ करके बाकि सब ठीक हो गए ये मेरी बात भी होती है उन लोगों से भी बात होती रहती है जो नाराणपूर के बुदराम जी है उनकी हिम्मत को मैं दाद देती हूं कि जैपूर अलवर सारे चकर काटके वो बांसूर में बिल्कुल स्वस्थ हो करके आए तो आगे अब उनको सावधानी रखने की जरूरत है और होसला रखने की जरूरत है ये जो सेड़ जी है सतीस जी सम्मान निये मैं उनका सम्मान करना चाहूंगी कि उनका बहुत-बहुत धन्यवाद और आभार करते हैं और सैनेटाइजर भेज़े हैं मास्क भेज़े हैं और कुछ दवायां भेजिये जो कमन दवा होती है जाये सीरफ है पेरासिटा मोल से मैं बहुत-बहुत आभार और धन्यवाद देती हूं